राम राम साथियों, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे। भगवान से प्रार्थना करता हूं आप सभी लोग सदैव सुखी और संपन्न रहें। VP COW LOVER चैनल पर आप सभी लोगों का दिल से स्वागत है और VP COW LOVER चैनल की तरफ से आप सभी लोगों के चरणों में नमस्कार। तो मेरे प्यारे साथियों, आज का टॉपिक सीधा सीधा है कि हम हर प्रयास कर चुके हैं अपने गाय भैंस का दूध पवासने के लिए, उतारने के लिए। गाय भैंस है, दूध उतारती ही नहीं। दो दिन, चार दिन, छः दिन आपने बोलस खिला ली दूध पवासने वाली, और उसने जब तक बोलस खाई हमारी गाय भैंस ने, तब तक दूध को पवासा, वो पावस जाती है। लेकिन जैसे ही बोलस बंद करते हैं वैसे ही वो दूध जो है फिर से वापसी लेने लगती है, दूध चढ़ाने लगती है, दूध नहीं उतारती है। तो कुल मिलाकर हमें ये पता करना चाहिए कि हमारी गाय या भैंस दूध क्यों नहीं उतारती है पूरा, उसका कारण क्या है। इसके दो तीन कारण हैं। सबसे पहला कारण है कि हमारी गाय या भैंस किसी प्रकार से हमसे संतुष्ट नहीं है। पहला कारण मानसिक तनाव में है वो। दूसरा कारण हो सकता है उसे कोई ना कोई शारीरिक परेशानी। अब शारीरिक परेशानी थनैला हो सकता है, बॉडी में कहीं पर दर्द हो सकता है, पेट में कोई कमी हो सकती है। ये कुल मिलाकर के कमियां ऐसी हैं कि जिनके वजह से हमारी गाय भैंस पूरा दूध नहीं उतारती है। कुछ दूध हम निकाल लेते हैं, उसके बाद दूध वो फिर वापस ले लेती है कुछ समय के बाद में। कई प्रकार की बोलस देने के बाद, बोलस मैंने बता भी चुका हूँ, मिल्क आउट बोलस है, दूध एक्स बोलस है। तो इन बोलस का प्रयोग वैसे 90% सक्सेस रहा है लोगों के लिए, लेकिन डिफीट खा जाते हैं लोग। दो दिन चार दिन उन्होंने प्रयोग की और बोलस बंद कर दी। कायदा ये बनता है कि हमें कोई भी बोलस खिलानी है 10 से 12 दिन तक। यदि हमने 10-12 दिन बोलस को खिला लिया तो गाय भैंस का दूध नेचुरल ही आने लगेगा, पवासने लगेगी वो। लेकिन हम ये प्रयास नहीं करते हैं। 3-4 दिन या 5 दिन बोलस खिलाई और बंद करके देख लिया। हमारे मन में एक डाउट ये भी बैठ जाता है कि भैंस जो है या गाय है बोलस की आदी ना हो जाए। मेरे प्यारे साथियों, कोई भी इंसान हुआ या कोई भी पशु हुआ है, आदि कब होता है? जब हम किसी भी चीज़ को 21 दिन तक लगातार प्रयोग करते हैं।
अब हमने 21 दिन तो प्रयोग नहीं किया है ना, बोलस का प्रयोग 10-12 दिन करेंगे, 10-12 दिन के बाद में अपने आप वो दूध पवासने लगेगी। चलिए इसको छोड़िए, ये यहीं पर रहने देते हैं। दूसरी चीज़, हमें यदि कोई भी दवाइयों का प्रयोग न करके, किसी मेडिसिन का प्रयोग न करके एक प्रयोग करना है कि अपनी गाय को मानसिक रूप से संतुष्ट रखना है। चलिए आपको क्लिप दिखाते हैं किस प्रकार से हम गाय को मानसिक रूप से प्रसन्न करते हैं। आप देखिए चल के क्लिप, आप बिल्कुल कभी दूध उतारने से दिक्कत नहीं करेगी यदि आप ये क्लिप देख लेंगे तो।
अरे तुम्हारा भी लाड़ करेंगे, तुम्हारा भी लाड़ करेंगे, लाओ तुम्हारा लाड़ करेंगे भैया। क्या बात हाँ, क्या बात बेटा, अरे लाड़ कर लाड़ लाड़ कर गए बच्चा मेरे, हम्म? लाड़ कर गए हो, हम्म? क्या क्या है, हैं? और लाड़ करे तुम्हारा, चलो और करें, और अरे श्यामा के लाड़ करेंगे, चारों ओर श्यामा के लाड़ करेंगे, हैं? श्यामा लाड़ करें, अरे बच्चा के लाड़ करेंगे खूब अच्छी तरीका से, हम्म? लाड़ करते श्यामा तुम्हारो तुम्हारो लाड़ करें, अच्छा हम दोनों लोगों को लाड़ करें, ठीक, दोनों लोगों को लाड़ करते भाई, तुम्हारा लाड़ करेंगे भाई।
आपने ये क्लिप अच्छी तरीका से देख ली। इस प्रकार से आप अपनी गाय भैंस को मानसिक रूप से प्रसन्न कीजिए, खुश कीजिए उसे, जो कि वो कभी भी दूध पवासने में दिक्कत ना करे। गाय को हम मारेंगे पीटेंगे नहीं। गाय एक जिद्दी पशु होता है। यदि आपने एक बार गाय को मार दिया या तनाव दे दिया, फिर वो आसानी से आपको दूध नहीं देगी, लात चलाएगी। लात नहीं चलाएगी, मजबूर हो जाएगी। आप बांध दोगे तो वो दूध ऊपर पवा पवासेगी नहीं, दूध वापस ले लेगी।
तो कुल मिलाकर के जो चाबी है पूरा दूध निकालने की, वो क्या है कि गाय को मानसिक रूप से प्रसन्न करें। सपोज कीजिए, एक मैं छोटा सा एग्जाम्पल दे रहा हूँ। कहीं पर पति पत्नी हैं, अपनी प्राइवेट क्रिया में लिप्त हैं, अपनी कोई प्राइवेट क्रिया कर रहे हैं, वहीं पर यदि पत्नी के मन में कोई तनाव आ जाए या पति के मन में कोई तनाव आ जाए तो वो क्रिया पूरी तरीका से संपन्न नहीं हो सकती है, क्योंकि तनाव की स्थिति में जो हमारे माइंड से हार्मोन्स क्रिएट होते हैं वो नहीं हो पाएंगे। अब इसी प्रकार से हमारे पशु का होता है। जब हमारा पशु प्रसन्न होता है, गाय भैंस खुश होती है, तो उसके ऑक्सीटोसिन जो भी हार्मोन होते हैं वो क्रिएट होते रहते हैं और दूध उतारती रहती है। बीच में कहीं ना कहीं पर वो मानसिक तनाव में आ जाती है, वैसे उसके हार्मोन क्रिएट होना बंद हो जाते हैं और गाय भैंस दूध पवासना बंद कर देती है। तो हमें कुल मिलाकर क्या करना है? मानसिक रूप से संतुष्ट। दूसरा फार्मूला। अब फार्मूला बताने से पहले सभी नए अन्नदाताओं से निवेदन है कि वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे हमारी अगली आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। अब आते हैं फार्मूला पर। कोई खास लंबा फार्मूला नहीं है, न महंगा फार्मूला है। आप जायफल को अच्छी तरीक़ा से जानते होंगे, हर जगह मार्केट में अवेलेबल है। किसी भी पंसारी की दुकान पर जाएंगे तो उससे आप बोल दीजिएगा कि हमें जायफल की ज़रूरत है। आप 100 ग्राम जायफल ले आइए, छोटे वाले, और करीब करीब 25 ग्राम लौंग, ये दो चीज़ें लेकर आप आएंगे। जो भी जायफल हैं उनको हम कहीं कंडे की आग पर या गैस की आग पर उनको भून लेंगे, कुल मिला के फ्राई कर लेंगे, जो पीसने में हमें दिक्कत ना, वैसे पीसने में बहुत सॉफ्ट होते हैं, पिस जाते हैं, लेकिन फिर भी हमें फ्राई करना है। आपने वो दो जायफल केवल भूनने हैं पहले, और 10 लौंग, इनको दोनों को पीस लेना है अच्छी तरीक़ा से। जब आप पीस लेंगे तो 100 ग्राम गुड़ में मिलाकर इनके दो लड्डू बना लेंगे। दूध निकालने से एक घंटा पहले आप ये दो लड्डू गाय को खिला दीजिए। जैसे ही गाय को खिलाएंगे, एक घंटा के अंदर ही उसके अंदर हार्मोन क्रिएट होंगे और वो नेचुरल ही बिना बच्चा लगाए ही दूध पूरे थनों थनों में और अडर में आ जाएगा। हम आसानी से निकाल सकते हैं। अब ये प्रक्रिया भी हमें कब तक करनी है?
सुबह को भी दूध निकालने से एक घंटा पहले और शाम को भी दूध निकालने से एक घंटा पहले। ये प्रक्रिया कम से कम आपको दस दिन तक करनी है। जब दस दिन ये प्रक्रिया आप कर लेंगे तो आपकी गाय भैंस जो है, जितने टाइम पर आप दूध निकालते हैं उसी टाइम पर वो पवास जाएगी और दूध निकालने के लिए रंभाने लगेगी, चिल्लाने लगेगी। वो कहेगी, इशारा करेगी अब हमारा दूध निकाल लो आकर के। आप इस तरीका से अपनी गाय भैंस का आसानी से दूध निकाल सकते हैं। रही बात आगे किसी भी प्रकार की इन केस ऑफ फ्यूचर आपको पशुओं से रिलेटेड कोई समस्या होती है तो हमारा व्हाट्सएप नंबर ये स्क्रीन पर चल रहा है, इस पर आप व्हाट्सएप कर सकते हैं, कॉल नहीं कर सकते हैं, केवल व्हाट्सएप कर सकते हैं। व्हाट्सएप के द्वारा मैं आपको वीडियो उपलब्ध कराऊंगा या जो भी आपकी समस्या पॉसिबल होगी उसको मैं समाधान करने का पूरा प्रयास करूंगा। और फिर मिलता हूं अगली वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय राम जी की।